नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपकी अपन इस यूटूब चैनल पे मैं हूँ मोन सुथार तो दोस्तो आज किये जो वीडियो है special उन विदार्थियों के लिए है उन स्टूडेंट्स के लिए है जो केवल ये समझते हैं भी हमें टेली प्राइम सॉफ्टवेर सेखते ही किसी कंपरी में या फिर किसी इंडस्टी में जोब मिल जाएगी तो दोस्तो अगर आपको इस बात का पता नहीं है भी इस दुनिया के अंदर कितने टाइप का बिजनस किया जाता है अगर आपको उनको टाइप ऑफ बिजनस का नहीं पता है तो आप चैली प्राइम सॉफ्टवेर सीख लो चैए इसके अलाबा कोई भी अकाउंटिंग सॉ पहले आपको क्या कुछ सीखना ज़ुरूरी होता है जिसे कि आप एक अच्छे professional accountant है जो बन सकते हो और आपको जॉब मिल सकती है केवल अगर आप टेली software के ब्रोच से रहते हो या किसी accounting software के ब्रोच से रहते हो तो आपका time और पैसा दोनों खराब हो सकता है तो आद कि इस video को रननेती रहती है, क्या स्ट्रेजिक रहती है, अगर किसी विजनेस का स्ट्रेक्चर बदलता है, तो उसका books of accounts लिखने का, यानि कि अमें किसी भी accounting software में accounts maintain करने का त्रिक का वो भी बदल जाता है, तो वीडियो का पेंट सक complete जुरूर देखना, वीडियो अगर आपको पसंद आए, motivation लगे, तो वीडियो का आप जुरूर लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेरिक कीजिए, चैनल पर अगर आप पहले बार आए हो, तो चैनल को आप जुरूर सब्सक्राइब कर लेजिए, साथ में notification bell को भी आप जुरूर हिट कर लेजिए, क्योंकि इस चैनल पर आप की बिजनस का सामना हमें करना पड़ेगा, और जो बिजनस का सामना हमें करना पड़ेगा, उस बिजनस का structure क्या रहता है, और उस बिजनस की books of accounts लिखने का तरीका क्या होता है, तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं, पि हमें total चार टाइप की ऐसे कुछ बिजनस होते है जिसे हमें करना होता है सबसे पहला बिजनस के हम बात करते है एक बिजनस होता है ट्रेडिंग जो उसकी सबसे ज़्यादा होता है अब ट्रेडिंग बिजनस कौन से होता है आपको ट्रेडिंग बिजनस की परिभासा पता होना चाहिए भी trading business आकिरकार होता कहा है तो दोस्तों अगर हम simple language के अंदर बात करें भी trading business एक ऐसा वेपार होता है भी जिस वेपार के अंदर जो product हमने purchase किये उसी product को हमें sell करना होता है मान लिजी आपका business किसी cosmetic product कह है और मान लिजी आपने कोई भी एक face cream आपने purchase कर ली और face cream आपने जो purchase करी है उस face cream का price है 10 रुपीज और आपने उस face cream को 10 रुपे में खरीदा और अपने customer को 15 रुपे के अंदर sale कर दिया यानि कि जो product आपने purchase किया था वो ही product आपने sale किया है अपना margin लेके तो यानि कि इस type का कोई भी business हो भी जिस business के अंदर जो product खरीद है उसी product को ही sale किया जाता है तो यानि कि वो business है trading business की category के अंदर आता है अब इसके अंदर क्या होता है आपने total product कितने का किया आपने sale उसको कितने का कर दिया और आपके पास में स्टोक कितना बज़ा हुए तो उसी के अधार पे आपका gross profit है जो calculate होता है अगर हम बात करें second type की business की तो जो second type की business होता है वो होता है manufacturing का अब manufacturing की business के अंदर क्या आता है भी manufacturing के अंदर आता है जिसे हम एज इंडर्स्ट्री का बिजनस कह सकते है प्रोडेक्शन का business कह सकते है यान की manufacturing की business के अंदर हम easy language के अंदर बात करें तो जो product उन्होंने sale किया वो उन्होंने purchase नहीं किया और जो उन्होंने purchase किया है उस product को उन्होंने sale नहीं किया अब for example हम इसको समझते है भी manufacturing business की actual में कानी क्या होती है अब इसके अंदर क्या होता है भी raw material है जो purchase किया जाता है raw material का मतलब कच्चा माल अब उसके बाद क्या होगा जो product उन्होंने purchase किया raw material कच्चा माल उन्होंने खरीद है उसके बाद उन्होंने अपनी factory के अंदर लेके उस माल को फिर उस माल की उन्होंने प्रेक्टरी के अंदर उसकी पर्सेसिंग करी और उसके बाद में उसी प्रोडक्ट को उन्होंने अलग लग आइट में बना के सेल कर दी अब हुआ क्या वी ट्रेडिंग बिजनस में क्या था उसको इसा नहीं होता है manufacturing की business की condition में ऐसा होता है भी वो raw material को process करते हैं और फिर अपनी factory के अंदर उसको raw material को process किया जाता है और उसके बाद में उसी material से अलग-अलग type की item बना की sell कर दिया जाता है अब इसका example क्या हुआ भी जो product उन्होंने sell किया है वो उन्होंने purchase ही नहीं किया और जो purchase किया है वो उन्होंने sell नहीं किया तो यानि कि खरीदा कुछ और था और बेचा कुछ और है तो ऐसी condition में के अंदर अगर हम simple सा इसका example लें तो अब माली जी हलवाई की दुकान है यानि कि मिश्टान बंडार है अब मिश्टान बंडार के अंदर क्या होता है जो भी product उनके पास होते ह माली जी है उनके पास कोई रसुला है लड़ू है भूंदी है गुलाब जमून है अब वो product उन्होंने बनाए है उन्होंने कोई market से उन product को purchase नहीं किया उनको बनाने वाला material उन्होंने परचेज किया जैसा कि उन्होंने सुगर परचेज करी उसके लिए उनको milk परचेज कि अब उन्ही material से माली जी उन्होंने एक sugar का एक बेक purchase किया उसी सुगर से उन्होंने रसुगुला भी बनाया उसी सुगर से उन्होंने बरफी भी त्यार करी उसी सुगर से उन्होंने लड़ू भी त्यार किया तो अब जैसी बात है भी उन्होंने जो product purchase किया था अब उन्हो को purchase किया जाता है अपनी फेक्टरी में उन्होंने प्रसेस करी और फिर उसी प्रोडेक्ट को उन्होंने आइड लग लग टाइप की आइड में बना के सेल कर दिया तो इस टाइप के जो business होता है वो manufacturing का बिजनस होता है अब ऐसी कंडिशन के अंदर क्या होगा अब trading विजनस के अंदर तो देखो क्या हुआ था भी खाली purchase और सेल होता है पर्चेज और सेल का मिन्स क्या मतलब हो गया वियानिकी उन्होंने खाली उस product को पर्चेज किया और उसी product को उन्होंने सेल कर दिया लेकिन manufacturing की business के condition के अंदर क्या होता है रा material पर्चेज हुआ फिर उसका bill of material त्यार हुआ software के अंदर फिर उसकी item की सेल त्यार हुआ यानकि इसका accounting का structure trading count से थोड़ा सा difference हो गया तीसरे type की business के हम बात करते हैं service हम कह सकते हैं या फिर professional लोग इसको हम कह सकते हैं अब इस category के अंदर क्या लोग होते हैं जैसे मान लिजे doctor लोग होगी या एड़ौकेट लोग होगे या अपने कह सकते हैं इंजिनियर लोग होगे या पिर हम कह सकते हैं कोई teacher लोग होगे यानकि बहुत सारे इस Type की के लोग होते हैं जो केवल अपने service प्रवाइड करकि और अपना पैसा कमाते हैं अब जैसे डॉक्टर है अब डॉक्टर दोनों कंडिशन से बाहर आई यान कि वो trading business भी नहीं करता है यान डोक्टर लोग होते हैं वो नहीं तो कोई product को purchase करते हैं नहीं sell करते हैं और नहीं कोई manufacturing करते हैं यानि कि किसी product को बना के बेशते हैं अब इनका काम क्या होता है अब यह लोग इस टाइब के जो business होता वो as a professional की category में आता है अब जैसे डोक्टर है अब डोक्टर के पास क्या होता है कोई patient आया उसने अपनी फिस ली और पेशेंट को treatment लिखके दे दिया इसी तरीके से teacher है अब teacher क्या करेगा भी पूरे मत पढ़ाएगा और अपनी tuition फिस ल तो यानि कि अब इस टाइब के अगर कोई service की अगर इस टाइब की business की accounting हमें maintain करनी पड़े तो इसका business का structure थोड़ा सा difference हो जाता है क्योंकि इसके अंदर हमें कोई product नहीं तो purchase करना और नहीं कोई sale करना यहां पर हमें non inventory maintain करनी होती है इस condition में तो क्या होता है manufacturing के अंदर और sale कर दिया लेकिर इस condition के अंदर हमारे पास कोई inventory होती नहीं है यह हमारा business service की category के अगर हम बात करें चोथे business type की अब यहां पर जैसे कि हम इसको कह सकते हैं commission agent हो गया या फिर एजे broker हो गया जिसे हम दला लो कह सकते हैं अब commission agents का काम क्या होता है भी माली जी कोई A इनके पास seller है और B purchaser है यानकि A के पास कोई property है और B उसको खरीजना चाहता है लेकिन अब यह commission जो brokers होते हैं वो क्या करते हैं इनका आपसी जो contract है वो B के साथ करवा देते हैं और बीच के अंदर जो भी अपना इनका commission हो सकता है या फिर इनको दलाली कह सकते हैं यह लोग अपना commission ले लेते हैं तो ऐसी condition में यह एक टाइप का business है तो अब इस condition के अंदर यह जो commission agents या फिर ब्रोक्रम कह सकते हैं इसका business इन तीनों category से ही बार है क्योंकि इन लोगों ने क्या किया नहीं कोई product को purchase किया नहीं sale किया नहीं कोई manufacturing करी और नहीं कोई अपनी service करी अब इनों क्या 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 कोई A के पास property है B उसको खरीदना चाता है और माली जी यहाँ पर कोई A कमिशन agent है तो C A जी इनका mediator है अब C इन दोनों के बीच के अंदर इनका सोधा करवा देगा बिजनस होता है अब इस टाइब की business की accounting का structure भी थोड़ा बहुत change हो जाएगा तो यानि कि कहने का मतलब यह हो गया पिस सबसे पहले अगर कोई भी students टेली software सीख रहा है या किसी institute से accounting का कोई course कर रहे है तो सबसे पहले उसको business का structure समझना पड़ेगा भी मुझे किस टाइब क बिजनिस की जो accounting करनी है उसका structure क्या होता है बे ट्रेडिंग काउंट की condition में क्या होता है प्रचेसल होता है manufacturing काउंटिंग के अंदर क्या होता है और कमिशन एजेंट की condition के अंदर यह तिनों category से बार है यहाँ पर हमें केवल और केवल हमारी जो books के अंदर माली जीए यह सी एज़े को बिजनस मेंन है और इसका काम है मनलब किसी भी property का किसी भी चीज़ का सोधा करवाने का तो अगर हमें इस टाइब के अगर बिजनस के accounting करना पड़े सी टाइब की company को तो हमें नहीं तो कोई inventory मेंटेन करनी नहीं कोई रा मेटेरियर पर्चेस करन और नहीं हमें कोई service दिखानी यहां पर हमें केवल और केवल हमारा commission है जो उसी की entry करनी होती है तो दोस्तों यह इस टाइब के जो बिजनस होते हैं अगर आपको इन टाइब की business का पता नहीं होगा भी हमें business का structure कि कि किस टाइब की entry हमें software में करनी है software आपके पास कोई software available market के अंदर कोई accounting software हो सकता है लेकिन आपको rules है वो पता होना चाहिए किस टाइब की business के accounting को हमें किस परकार से maintain करना होता है दोस्तों अगर आप सभी टाइब की business के accounting को सीखना चाहती हो तो आप मारे इस YouTube channel पर visit कीजिए और visit करने के बाद हमारे playlist को open कर लिजिए जहां पर आपको total टेली software में और busy software में किस परकार से accounting maintain होती है total video आपको वहाँ पर मिल जाएंगे तो दोस्तों अमीद करता हूँ आज किस वीडियो से जुरूर आपको कुछ सीखने को मिला है अगर आप भी किसी institute से टेली या कोई accounting का course कर रहे हो तो आपको सबसे पहले इन बातों का फोक्स करना बहुत ही जरूर यह भी आप जो सीख रहे हो वो किस type की business की accounting को सीख रहे हो फिर भी अगर आपके कोई query है तो आप हमें comment जरूर केजिए वीडियो से अकर आपको कुछ motivation मिल है तो आप हमें तो भी comment करके जरूर बताईएगा और अभी तक आपने इस channel को subscribe करके नहीं रखवा तो please वो भी कर लिजिए क्योंकि आपको इसी type की आगे भी और भी वीडियो continue मिलती रहेगी तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में एक और नए interesting topic के साथ